हेलो मेरे राम है संचुचर आप देख रहे हैं टेक बार आज हम बात करने वालो एक ऐसे फोन के बारे में जो मिसी रोड पे गिरा हुआ मिला है और मेरे को नहीं पता कि वह यह कौन सा फोन है इसके पीछे रियल मी लिखा हो और इसकी स्पेसिकेशन बहुत जादा मैच करती ह है अपकमिंग रियल मी फोन से तो इसलिए मैं इस वीडियो का यह वाला टाइटल कर रहा हूँ सारी बाते डीटेल में करते हैं सबसे पहले बात करते हैं डिजाइन के बारे में और इस फोन का जो बैक पैनल है वो प्लास्टिक का है बट हम इसमें ग्रीडियंट फिनिश द अर्फोन जैक का अउट्पट क्या अल्टी मेट है अर आप लोह को मैं एक्स प्लेइन नहीं कर सकता मेरे को सरे सारे डिवाइस के हीडफोन जैक का आउट्पुट अल्टीमेट होता है बट यहां पर एक चीज है एड़फोन जैक के साइडम के माइकर यूइस भी पोर्ट जिसके लिए भाई मैं बताता हूँ आपको माफ कर देना चाहिए क्योंकि हमें इसमें बॉक्स में फास्ट आजर देखने को मिल जाता है इसके आगे चलके बात करेंगे और राइट साइड में हमें स्पीकर देखने को मिलते है और वो बहुत ही अच्छे आउटपुट के है तो आप दो नैनो से में एक माईक्रो एसडी भी लगा सकते हो तो यह बहुत बड़ा बेनिफिट हो जाता है यहां पर खासकर हमें इंडियन्स के लिए और अगर मैं बात करूए इसके फिंगर्प्रिंट स्कैनर के बारे में तो यह क्या स्पीड वाला स्कैनर सीरिसली मुझे काफी जादा पसंद आया और फेस अनलॉक भी अच्छा काम कर जाता है बट वो जातर सिक्योर नहीं होते जातर फोनों में सिक्योर नहीं होते इयर पीस की बाद कर तो लाउड एंड क्लियर है और सारे सेंसर हमें इसमें देखने को मिल जाते है एन फ नहीं है नोट 7 प्रो जो है फ्रंट और बैक ग्लास के साथ आता है तो सच में उसकी इन हैंड फीलिंग भी बहुत कमाल की है और है अगर आपको वीडियो पसंद आ रहे हो तो लाइक करकर ज़रू जाना है भड़ी खुशी मिलेगी और सब्सक्राइब तो करी लो क्योंकि इस फोन के ऊपर बहुत सारी वीडियो अभी आने वाली है अब बात करते हैं इस फोन की डिस्प्ले के बारे में इसमें 6.3 इंच की फुल एज़ी प्लस रेजिलूशन के साथ IPS देखने को मिल जाती है जो कि गोरिला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन के साथ आती है तो यह काफी अच्छी बात है और अगर मैं बात करूँ इसके बेजल्स के बारे में तो हमें काफी कम देखने को मिल जाते है और जितने कम बोर्डर सोना डिस्प्ले में उतनी जादा एट्रेक्टिव लगती है और उपर सामें ड्यूटर आप नौस देखने को मिल जाती है तो वो एक ए देखने को मिल जाता है जो कि 1 प्लस 16 में गलते है और 16 वाला 16 एपरच mapped के साथ आते है तो आपकी लो लाइट पफो हमेंस तो बहुत धासू chi वाली है मेरे को नहीं पता रियल मी ने कैसे पॉसिबल किया है बट क्या अल्टीमीट कैमरा है इस फोन का आप लोग को मैं सेंपल दिखाता हूं मैंने काफी कंडिशन में फोटोस कीची है और हर जगा प्यार इसने मुझे इंप्रेस की है डे लाइट में इतने अच्छी इसक का कैमरा जादा अच्छा है और वो मैं वीडियो 100% लेकर आऊँगा तो सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी मत भूलना और कैमरा यूआ के बारे हम बात कर तो बड़ी सिंपल सी यूआई है बट सारे फीचर्स देखने को मिल जाता है और स्लो मोशन भी देखने को मिल ज साथ इसके भी आप लोग को थोड़े-बुच सेंपल दिखाता हूँ क्या कमाल की फोटोस आई है फ्रेंट कैमरे से इतनी शार्प सेल्फी मोड में एस डिटेक्शन भी काफी अच्छी काम कर रही है ओवरॉल मेरे को फोटोस की क्वालिटी आर काफी अच्छी लगी और स् बिएस है इसके अंदर एक्सपोजर भी अच्छा खासा मेंडें किया है, कलर्स भी काफी अच्छी आ रहे है फोकसिंग की बात कर तो काफी फास्ट फोकस करता है यार ये एकडम से के आगे फोन लिकर आओ तो ऑनभा स्पॉर्ट फोकस होता है तो म сигнал बहुत य अच्छी फ फोकसिंग की कोई खास प्रॉब्लम भी नहीं है और ये रिकॉर्ड और ये इसके फ्रंट कैमरे से और मेरे को तो 25 मेपिक्सल का फ्रंट कैमरा सुनकर ही हरानी हुई और काफी अच्छी कॉलिटी इसमें आ रही है और वीडियो स्टेबल भी है तो आप इससे व्लॉगिंग भ कैमरे के बारे मेरे लास में यही कहना चाहूंगा क्या अल्टीमीट कैमरे इसका मैं स्पीचलेस इस ताइम पे और मेरे को कहना पड़ेगा कि रियल मी ने काफी जादा मैनत करी है बट काश हर इसका डिजाइन भी प्रिमिम होता ना तो पर्फेक्ट फोन हो जाता है अब ब प्रो से बैटरेस की स्पीड है खासकर राइट स्पीड और इसमें हमें LPDDR 4X RAM देखने को मिल जाती है और अगर मैं बात करूं Android आप्टिमाइजेशन के बारे में तो काफी साही लगी मेरे को एप लोडी टाइम काफी कम था और सीधी बात तो ऐसी है कि मेरे को Color OS नहीं पस अच्छी बात ही है कि Snapdragon 710 काफी efficient चिप सेट है तो एक कम से कम heat करता है और अगर मैं सो compare करूं जो Note 7 Pro में देखने हो मिलता है Snapdragon 675 तो Snapdragon 675 का CPU बेटर है 710 से बट स्टिल मेरे को 710 की performance काफी अच्छी लगी अब कोई भी फोन खरीते हो आपको performance में कमी तो at least नहीं आने वाली हो सकता है कि आपको UI किसी एक की पसंदा है मेरे को personally MIUI पसंदा है बट भाई कुछ भी को फोन काफी अच्छा बनाया है अब बात करते इस फोन की बैटरी के बार में और यहां पर रियल्मी ने तगडी इंप्रोव्मेंट की है 4045 एमेज की हमें बैटरी देखने हो मिलती है जो वोल्ट टू एमपेर का चार्जर दिया है तो यह हज से जादा अमेजिंग बात मेरे को लगी और मैं कई ना तो कहीं इंप्रेस हूँ और अगर आम बात करूब बैटरी पे बारे में तो अभी मेरे को बहुत अच्छा तो नहीं देखने हो मिल रहा बट स्टिल इसका अभी में को एक ही शिकायत है काश इसका डिजाइन भी थोड़ा सा और प्रीमिम कर दिया होता ना तो नोट सेवन प्रो लिटरली किल हो जाता वह यह माइकर एसबी पोर्ट हो सकते है कावसरे लोगों पसंद ना है बट यार स्टिल हमें इसमें अच्छी कासी वूप फ्लैस चार झाल